कि अब बॉर्णिंग दोस्तों कैसे आप सभी लोग एलेवेट कोचिंग इस ऑनलाइन प्रेटफार्म पे आप सभी का हमेशा की तरह बहुत-बहुत स्वागत है आप लोग अभी तक एड हो चुके होंगे है ना और जितने लोग अभी नहीं एड हुए है आप प्लीज एड ह सब कुछ क्लियर है नहीं एक बार रिस्पॉंड करिएगा कि वहां से आपके एंट से आउडियो वीडियो बिल्कुल समझ में आ रहा है सब कुछ सुनने में आ रहा है कि नहीं असके बास शुरू करते हैं रिस्पॉंड करिएगा वहां से सभी टो और स्टेशन को स्टार्टिंग में शेयर कर दीजेगा जैसे कि फिर बीच में कोई डेविएट ना होना पड़े किसी को अना चलिए एक बार अपने इंट से सब लोग शेयर कर दीजेगा चलिए और आज हमरी 35 नंबर की क्लास है ना कि हम लोग करते कहां पहुंच गये रहां पर आपको कुछ बताना चाह रहा हूं कि जैसा आपका तरीके से फिर हम लोग क्या करेंगे ना शाम को जैसे पांच से चे के बीच में माल दीजिए कि 35-40 मिनिट्स का एक सेशन रख दिया करेंगे जिसमें बहुत लोग को इसमें दिखते हैं ग्रामर की पॉर्शन में दिखते हैं अब कुछ लोग स्पेलिंग तक गलत लिख देते है ना तो मैं यह कह रहा हूँ ना कि पांच से चे के बीच में जो है रख लिया करेंगे अगर आप लोग कहेंगे बस एक टार्गेट एक तरीके से बैच रहेगा जिनमें टूदा पॉइंट की जए रहेंगी ग्रामर रिलेटेड है ना आप जितने भी लोग हमारे बेगिन कर लिया करेंगे और मॉर्निंग में जैसे मारी क्लास चल रही ऐसे चलती रहेगी और इसमें आने वाले टाइम पर हम लोग प्रैक्टिस सेशन करने वाले हैं मतलब आप समझ रहे हैं प्रैक्टिस तो यह भी हम लोग कराई रहेंक तरीके से रूट वर्ड का हो रहा है एक कि प्रैक्टिस एट वन करके टू करके ऐसे मतलब पच्चिस पच्चिस वेशन जो प्री के हैं उनको हम लोग यहां पर डिसक्शन करना स्टार्ट करने वाले हैं आफ्टर वन भी का आप मानके चलिए कि इसको हम लोग शुरू कर देंगे हाँ अपने मौनिंग और शाम को अब आप कहेंगे तो हम लोग वो करते रहेंगे ग्रामर का पॉश्चन होता रहेगा वहां फिर टीक है तो जैसा अब लोग है तरीके से रेस्पांस रहेगा हरी मोहन बहुत ही पंच्ट्वल स्टूडेंट है हमारे ठीक है तो मैं यहां पर क्या कह रहा था ना कि वो कैभ ह समारा यह जो है 35 नंबर का एक तरीके समारी क्लास यहां पर होने जा रही है आप लोग पेपर लेके बैठ गया होंगे चीजों को प्रॉपर अच्छे से बने हुए है यही तरीका होता यही स्मार्ट स्टड़ी कहलाती पढ़ने की आप ब्रह्मा नहीं हो सकते हैं आपको सारी चीजे कभी नहीं पता हो सकती है लाइफ में सारी चीजे कैसे पता हो जाएंगे लेकिन वहां पर आपको स्मार्ट वोक करना है जितने टॉपर्स भी होत पता उनको लेकिन वो जानते हैं कि पेपर को एटेंट कैसे करना है पेपर को एटेंट करने का तरीका बहुत कम लोगों को पता होता है ठीक है तो भही मैं कह रहा हूं कि माली जी कि आपको उसका उसका मतलब नहीं पता रहेगा लेकिन आपको रूट वर्ड पता रहेगा तो आप वहां पर eliminate कर पाएंगे तबस्स्म खान जुड़ गई हमारे साथ good morning बहुत स्वागत है आपका हमेशा की तरह है ना कल शायद आप नहीं आये थे हो सकता है कोई काम आ गया वैसा कुछ है लेकिन ट्राइए किया करिए कि नौ बजे क्लास इसको एटेंड कर लिया करिए ब पता नहीं सर से पूछू या ना पूछू ठीक है जब तक आप डाउट कूछे नहीं तब तक क्लेयर कहां से होगा तो आई होप चीजों को समझ रहे हैं यह जितने भी लोग हमारे साथ जुड़े हैं ना तबस्स्म हरी मुहन आप लोग अपने इंट से बार शेयर कर दिए और नेश्ट हैंविंगवे कहें बहुत यह राइटर थे बहुत बड़े यह ठीक है तो इन्होंने कहा था क्या कि इस दुनिया में आपको कोई भी धोका दे सकता है लेकिन आपकी किताबें कभी आपको दोका नहीं दे सकती हैं इसलिए कहा भी जाता है किताबें आपकी में आपको प्रॉफर कही गई है कि मतलब कि इस दुनिया में सबसे लॉयल अगर कोई चीज है तो किताबें हैं जिनसे आपको ग्यान मिलता है जिनसे आपको अच्छी चीन नॉलेज मिलती है आप सीखते हैं उनसे और उन्हीं नॉलेज को आप अप्लाई करते हैं अपने ड के अलब होता है ठीक है जो बुक से प्यायर करें बहुत लोगों को आपने देखा होगा कि उनके घर में चाहे बाखी की चीज़ें रहें लेकिन की पास किताबें बहुत जदा होती है बुकशेल्ट्स बना लएगे ऐसे हैं यहाँ पर किताबें रख देंगे यहाँ ठीज स तरीके से आपका इंक्लिनेशन उसकी तरफ बने है न क्योंकि जब तक आप किताबे पढ़ेंगे नहीं चीजों को समझेंगे नहीं तब तक तो ठीक है तबस्म कोई दिक्तत नहीं है आप लोग क्लास एटेंड किया करिए आप ही लोग के लिए ले क्लास एटो है ना चलिये अ दिखिए मैंने क्या कहा कि मैं रूट वर्ड उठाऊँगा एक ही रूट वर्ड लेकि आया उँँ मैं एक ही इस लिए ला रहा हूं कि एक ही से कितने सारे हो जाएंगे वोत नहीं डिकतना आप एब्सौर्ब कर बाौ्ग तरीकी कि से ठीक है त यहां बोलतम स्कोर्य प्राक्रान वह पैन हो गया यहां पर ये रूट बढ़े ये ठीक है मैं इसको और ऊपर कर दे रहा हूं यहां पर देखिएगा यह बहुत ही कॉंवन सा है और आप आप डेली लाइफ में भी इसको सुने होंगे इसको डेली लाइफ में आप सुनते होंगे इसको ठीक है देखिएगा यह पैन है क्या है पैन देखिए जो भी लोग कॉपी बना रहे है प्रॉपर उनको आप लिखते चलिए रूट वर्ड के लिए थोड़ी सी जगह छोड़ या एक साइड में छोड़ दीजे हैं यहां पर में रूट वर्ड करूंगा जो लोग नहीं देखें आप प्रिवेस देखिए वहाँ पर वहाँ पर रूट वर्ड लगभक मैंने आठ यहां दस रूट वर्ड और लडी करा चुका हूं वहाँ पर आठ यहां समझे रहे हैं कम से कम आपके 80-90 वर्ड आपके वहाँ पर हैं तो उनको आप कर लिजिए और उसी के आगे इनको भी एड करते रहें तो हम लोग क्लास इसको करते रहेंगे जितने पी आपके रूट वर्ड से हो तयार होते जाएं देखिएगा यहां पर पैन आपको बढ़ा ले रहा हूं वर्ड था है यह पायन का मतलब क्या होता है all या everywhere जो हर जँगह है या all को दिखाता है all को जहां भी पी एड पैन रूट वर्ड प्यवाड आ जाएगा आप समझेगा है या तो वह all को दिखा रहा है या everywhere जो जो चीजे प्रतेक जगह हैं तरीके से जो चीजे क्या है प्रतेक जगह है ठीक है यह याद रखिएगा यह पैन हमारा हो गया है आप इन से कितने सारे वर्ड देखिए बने हैं आपके इसी पैन से कितने सारे वर्ड बने देखिए पहला मैं शुरू कर रहा हूं यहां पर यह नेट वर्ट है पूरी और इंडिया में पूरे भारत वर्ष में जहां भी आप जाएंगे वहाँ पर हो चीज़े मिलेंगी आपको, है ना, वो किसी की संस में भी हो सकता है, ये पैन इंडिया आपका हो गया, I hope आप समझ रहें चीज़ों को, ठीक है, आप लोको रिस्पॉंड करिए का वहाँ से, चलिए, पैन इंडिया आप समझ गया है, देखिए धर, ये पैन पैने सुना होगा, और पैने सी अगर किसी ने नहीं भी सुना है, तो आप एक वर्ड यरूर सुने होंगे, वह मैं आपको बता रहा हूं, क्या सुने हैं आप, आप ये सुने होंगे, ये आपने सुना होगा, कहते हैं ना, राम बान, हिंदी में आपने सुना होगा, उसी को यह होता है पैने सिया नाूद फॉर्म में आपका नाने संग्या के प्रॉबल्म सभी बीमारियों की एक दवा जिसको भूलते हैं सभी दुख-dar कर तकलीफों की एक दवा एक इलाज उसी को राम बान कहते हैं उसी को English में पैनेशिया कहते हैं क्या कहते हैं तक यहां पर देखिए यहां पर आपको यह है पैन है पैन का मतलब ही क्या होता है All होता है तो पता नहीं कितनी बार जो है आपके वनवर्ड में पूछा गया है वनवर्ड में बिसिकली पूछा ही जाता है यह ठीक है पैनेशिया वर्ड और इसको आप याद रखिएगा चाहे सब भूल जाईएगा इसको आप याद रखिएगा तो आपको क्या हो गया पैनेशिया हो गय यहां पर सोचेंगे अरे यह सभी तना कैसे हो गया यहां पर मैं क्योंकि नोटिस कर रहा हूं कुछ लोग है जो जिनकी हैविट हो चुकी है बाद में जोडने की है न तो आप प्लीज ऐसा मत करिए है न अपने साथ क्यों धोका कर रहे हैं आप 9 बज़े का टाइम होता है बह है आप यहां पर पैं का मतलब मैंने आपको बताया कर दिया या या एंबरिव एबरिवेर और डेम का मतलब होता है पीपल यह कैसे हो गया इनके ट्रीके से जब आप्याइप त्राय जीम्डे जाते हैं और शाट कहते हैं ऐसे को फि civतव बना गड़तन तर कहते हैं जिसमें एक तरीके से लोग चुनते हैं उपर हैड़ और स्टेट कोण होगा लोग वहाँ-पन पर अरेक्ट करते हैं तो डेमो का मतलब क्या होता पीपल देखिए यहां भी तो डेमो है पैन का मतलब एब्रीवेर जहां पर हर जगां भीड़ भाड़ वाला इलाका यहां कंफ्यूजन की स्टेट भी हो जाती है जैसे आप जाते हैं मार्केट में मचली मंडी टाइब का लगा रहता है सब्सक्राइब को इधर भाग रहा है यह मेले वगएरा में कुम का मिला आप ले लीजिए पता ही रगता कौन कहां जा रहा है उसे को खियास बोलते हैं कंफ्यूजन तो होती ह वहां पर एंग्लिश में कुछ चीजें सेंस बेज़्ट होती है तो जहां पर क्यों से रास्ता जाएगा या इतनी सारी जहां पर लोग है तरीके से करोनों लोग जा रहा है जहां पर तोड़ दिया पैंडे मॉनियम जहां भी आएगा इसका मतलब क्या होता क्या आनि की इसमिए पीपल होता है यह आप यादर रखिएगा आई होब आप समझ रहे हैं चीजों को यह वहां से अपने अंट से इचीजों का आप समझ रहे हैं नहीं ठीक है चल लेए देखे हैं प्रेंदेमों विखे आप का ये भी किस फॉर्म में था नौल रिलिज्ञन नहीं नहीं इसको रप कर दे रहा हूं थ्यान दीज़ेगा मैं कलर विचिंद कर लेधा हूं थोड़ा से ध्यान दीज़ेगा बस और ये वर देखिए एक ये वर हो गया आपका ठीक है ये हो गया और इक मैंने ये निखा था यह हो गैए आपका this यह क्या है इसमें कोई दिर्ट परकुष्ट का मतलब क्या होता है यह यह ऐसे ही होते हैं जो इश्वर को मानते हैं इश्वर को मानते हैं दे सेंस कि यह लोग आस्तिक होते हैं आपने आस्तिक नास्तिक सुना है ना आस्तिक नास्तिक सभी सुने होंगे जिनकी इश्वर में आस्ता है वो क्या है आस्तिक है जिनकी इश्वर में आस्ता नहीं हो नास्तिक है ठीक है तो आस्तिक को क्या कहते हैं पीश्ट कहते हैं और मैंने कहा हैं कि English language में कुछ-कुछ words ऐसे हैं जहां पर आ लग जाता इसका मतलब नो होता है इसका मतलब क्या होता है नो यानि कि नहीं सब्सक्राइब कि यह होता है जो इस्वर में विश्वास नहीं करते हैं यानि कि नास्तिक होते हैं अब देखी यही से मैं क्लेयर करते चलूँगा एकदम स्टार्टिंग से ले लिया मैंने ठीक है ठीश्ट यानि की आस्तिक अधीष्ट मतलब नास्तिक ठीक है और यहां तो पैंधीश्ट था यहां तो फैंधीश्ट आ गया ना पैंधीश्ट आ गया तभी तो यह कह रहा है कि one who believes in all religion देखिए यहां पर क्या गया और अल गॉट्स ऑल रिलीजन जो एक तरीके से बहुष्च्वरवादी होते हैं जो एक तरीके से बहुत सारे देवीदियवताओं को मानते हैं उनको पैंधीश्ट का देखिए हाँ पर पैन आई गया पैन का मतलब होता है ठीके पैन का मतलब क् ये किसी को हंुआ हिंदी में लिखना होता आप आस्तिक लिख लिख लिए यहां पर आप अस्तिक लिख लेंगर हाँ यह artifact क्या हो जाये गए जाये का आपका यह He हो जाएगा यह आप लिख लो है ना यह आप लिख लीजिए और यह पैंठीष्ट हो गया पैंठीष्ट यह नाउन पॉर्म में है यानि कि वल्वोग बिलीप सिन आल गॉड्स और रिलिजन जितने भी दुनिया में धर्म हैं उनके जितने सम्मधित उनके इश्वर देवी य आया होगा अच्छे से हैना रेस्वांड करिएगा वहाँ से चलिए बिल्कुल तबस्तुन सब यह लोग पढ़ रहा है अच्छे से कोई बात नहीं बहुत अच्छा लग रहा हमको यह देखके ठीक है आई हो अब तो समझने आया होगा आगे बढ़ते हैं देखिएगा यह कि बढ़ते हैं देखिए अच्छा पेन्डेमिक्त कोई आइसा कोई सुना हो पॉरुना वयरस ऐसी ऐसा दुख दे गया हम लोग पीनेविक तो हैना क्या ही कहिए नाम लेना भी जत नहीं है पता नहीं फिर ना आ जाए अना क्या ही पता लिखेए यहां बिक्किन योगन्या है क्या होता है पैन का मतलब क्या होता है इसा तो हो갈 नहीं कि प्रभावित हो लोग की चीजों से उसी को पैंडेमिक कहते हैं उसी को महामारी कहते हैं क्योंकि इस पैंडेमिक में यहां पर चीजों में परित हैं अब करोना नग्सा सारी आड़ी में आद और बन माल को कैए मैं और मैंने मतलब दिया देखे यहां पर पैन है और पैन का मतलब यह होता है आल जो सारी जगहां पर फैल चुका हो उसी को हिंदी में महां मारी कहते हैं आई होप चीजों को आप समझे होंगे ठीक है आगे बढ़ें समझ पार है ना आप चीजों को बहुत अच्छी बात है चलिए आगे देखिएगा है ना देखिए यह पैनोरमा वर्ड है यह अच्छा फोन जितने लोग स्मार्ट फोन तो सभी उसकरते हैं ऐसा तो कोई होगा नो जो नायूस करें है ना पैनरमा जब आप कैमरा देखिए व अच्छा फोड़ोचता टूचर या करते हैं जो एक तरीकिस लार्ज बार करता है जब आप एक पैनरमा को option आता है आपके camera में दिया रहता हूँ जब आप वहाँ पर क्लिक करते हैं वहाँ पर एक large landscape को cover करता है अब आप कहीं गए मसूरी वगएरा में शिम्ला वगएरा में आप चाहे रहे हैं कि पूरा एक तरीकी से large area cover हो है ना कास्का DSLR वगएरा में भी बहुत अच्छे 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 फीचर्स होते हैं तो पैनरोमा को मतलब होता जो large area को cover करें देखिए यहां पर भी pan आगया कि नहीं आपका मैं यहीं तो आपको समझा रहा हूं देखिए panorama में पैन आगया ना पैन पैनरोमा भी नाउन पॉर्म है अब यू आप एन एरिया इन आल डिरेक्शन जो पूरी डिरेक्शन से उसको cover करें उसको panoramic view कहते है जो तरीके से चारों तरब से किसी एडिया को cover करें कई सारी डिरेक्शन से ठीक है उसको क्या हो गया आपका पैनरोमा हो गया देखिए पैनरोमा हो गए है यह और पे यह देखिए और उंब औरम जो ड्सक्राइब कि ए बदरब बीड़ा रिया अब्रीवेर एना फीछे आप हम देखिए वही रूटोड हम कर रहे है पैन का मतलब क्या होता है और या एब्रीवेर जो एक तरीके से लगबग सारी जगां को तरीके से कवर करता हुआ चले ठीक है आगे बढ़ें देखिए ये पैंथियोन वर्ड है यह क्या है पैंथियोन ह पैंथियोन का मतलब क्या होता है आपने देखा होगा कई सारे ऐसे मंदिर होते हैं जिनमें लगबग सारी रिलिजन के सारे देवी देवी तरीके से उनकी मूर्थियां वहाँ पर उनकी स्टैचू या उनके एक तरीके से जो भी सेने टॉप अगएरा जो कुछ भी होते हैं पैंथियोन के एक ऐसा मंदिर होता है जहाँ पर लगबग सारे देवी देवताओं का एक तरीके से उनका चित्र बना रहता है या उनकी फोटस लगे रहते हैं यहाद रखेगा उसी को पैन ठीवल का है यहांiran का लगए एंगैब्हु यह भी किस फॉओम है उसी को Pantheon कहते है कि एटेंपल डेडिकेट टू आल गॉड्स लेकिये जरुदी आल गॉड्स अभी देवी दिवताओं दो जो मंदर समर्पित होता है उसी क्या कहते है है Pantheon कहते है आई होप आप समझ रहेंगे चीजों को है ना अंकुर हमेशा की तरह लेट आते हुए ठीक है टाइम का विशेश ध्यान रखें अब इससे ज्यादा सहूलियत आपको नहीं दी जा सकती कि पहले हमारी क्लासे 8 बज़े हुआ करती थी अब 9 बज़े हो रही है फिर भी आप लेट आ रहे हैं इसका मदब दिक्कत आपके साथ है ना तो बात है जरूर्ट कड़वी लगेंगी मेरी लगनी पी चाहिए क्योंकि सत्य तो हमेंसा ऐसा ही होता है ठीक है वो सच ही क्या जो कड़वा ना आगे बता है 9 आप टाइंग से आ नहीं पा रहे हैं तो क्या ही मतलब एक पढ़ने का ओं मेरे पढ़ाने का वी ठिक है तरिए देखिक का यहां पर यह देखे यह panchromatic word है यह क्या है panchromatic word है यह किस form में है adjective form में है और इसका मतलब क्या होगा अब photographic film that is sensitive to all colors नहीं समझ में आया होगा न देखिए यह pan जो देखिए हाँ पर pan का मतलब all हो गया और chroma का मतलब जहां भी आ जाएगा निए एक color को दिखाएगा किसको दिखाएगा color को दिखाएगा कुछ ऐसी हमारी photographic फिल्म होती है जो हम film समझते है ना जो लोग फोटोग्राफिक में यूज करते हैं जो रील्स वगरा होती है ना जो camera में एक तरीके से रील्स जो होती है तो फोटोग्राफिक फिल्म that is sensitive to all colors है ना देखिए pan का हो गया और क्रोमा का मतलब का color हो गया यानि कि एक ऐसी फोटोग्राफिक फिल्म एक कैमरे की एसी रील्स जो एक तरीके सभी color के लिए करती एक तरीके से उनको उनको reflect करती है आप ऐसे याद रखिए यह बैसिकली pan chromatic word है यह बहुत ही less common है आपकी नाम में तो बहुत कमी कमी आता है लेकिन चुकी पैन रूट वर्ट से था इसलिए मैंने यहाँ पर उसको लिखवा दिया है ना pan chromatic है आप तोड़ की याद रखेंगे तो आपको याद रहेंगी चीज़े देखिए pan का मतलब की आल हो गया और क्रोमा जहां भी आ जाएगा यह कलर को दिखाएगा रंग याने की क्रोमा एना उसी को pan chromatic कहते है इस फॉर्म में हो गया उसी को बोलते है आप फोटोग्राफिक फिल्म तैटी सेंसरी टू आल कलर सेना जो लगभभभभभभभभभभभभभभभ सभी कल कर दीजिए आप अच्छे से करिए बहुत अच्छे से बहुत जादा पैनिक मत करिएगा आगे आपको जो मैं बताना चाह रहा हूं यह है मैं यह कलर ले रहा हूं देखिएगा पैंक्रोमेटिक आपका यह हो गया मैंने यहाँ पर डिसकस कर दिया आपके लिए देखिए पैंडोरा बॉक्स लिखा है क्या है यह पैंडोरा बॉक्स है यह पैंडोरा बॉक्स ठीक है और पैंडोरा बॉक्स यह एडियम भी होता है इडियम पिन्हीफ में देखे इहां पर पैंगे इसको लिए यहां पर है इसका मतलब सारी समस्याओं की जड़ी है कोन है पेंडोरा बॉक्स है यह नाउन पर में देखिए आप बॉक्स डैट वोज दी पॉर्ड और प्रॉब्लम से ना उसी को पैंडोरा बॉक्स बोलते हैं इसे को हिंदी में आफ़त की पुडिया कह देते हैं याद प्रॉपर समझ रहे हैं ठीक है देखिएगा अब यहां पर थोड़ा हम इडियंस और फ्रेजस को डिसकस कर लेते हैं है ना क्योंकि प्रैक्टिस के बिना सब बेकार है जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे ना चीजों की जब तक आपके पास यह नहीं रहाएगा ना तरह यह यह तक चीजों का पर रहां तरह रहूंगा लाता रहूंगा आप पर सुन रहे हैं नहीं सुन रहे हैं लेकिन प्रैक्टिस करते हैं हम लोग तो जब आप वहां से करके से से respond जब करते हैं तब मुझे एक तरीके से आडिया लग पाता है कि आपको कितना समझ में आ रहा है कितना नहीं आ रहा है इस portion में आपको दिकत है ठीक है यह सारी चीज़ें हमको तरीके से clear हो पाती वहां से चलिए तो देखिएगा इडियां संट्रेजिस का हमारा पॉर्शन शुरू हो रहा है यह देखिए पहला पर हम लगा दिये हैं आपके लिए देखिएगा डॉंट आपको बताना इसका मतलब क्या है कि मतलब यह है कि जब भी आपका अच्छा समय रहेगा तो आपके साथ रहेगा जहां ही आपका समय खराब होना शुरू हो गया आपसे करनी काट लेगा वहां से और यहां पर आपके साथ होता होता यहांगे अजब आपके साथ रहेगे पार्टी देजिए आप चल voyez यहां यह करते हैं और फुब पैसा वसा सब खर्च करवाएंगे सब कुछ करेंगे वहां पे लेकिन जब आपका समय तरीके से खराब आना शुरू हो जाएगा या किसी का भी है तो आप से क्या करें किनारा कर लेंगे वहां से यानि कि आपको तरीके से असाहाय वस्ता में छोड़ क चले जाएंगे वहां पर ठीक है तो ऐसे लोग को फिर वेदर फ्रेंड कहा जाता है क्या चाहा जाता है जब भी आपका समय अच्छा है तब आपके साथ है वह आपके मित्र या आपके जो भी जानने वाले हैं जहां आपका समय खराब होना शुरू हुआ वहां आप से क्या किनारा कर लेंगे बहुत लोग जो हमसे जुड़े हैं जानते भी होंगे जो अंकूर तबस्तुम यह वर्ट ऐसे लोगो आपने देखा होगा या किसी ना किसी से सुना होगा यह से भी लोग होते हैं तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंडली ऑनली इन गुड टाइम अ वैंसे र आफ द्रेंजन रेंजन मतलब मैंने आपको बताया था रैंसम का मतलब क्या होता है वैसे किसी को याद नहीं होगा वैसे किसी को गलती से है लिए आ ये आपका है ने इस ब PSP 흰ोती होता है लिए उनको मंत्री को बेटी को कह रहा है मैं भी बार चिलला चिलला के बताया है लेकिन कोई बात नहीं लाइण करका मतलब क्या होता खी BM है एक बना दे रहा हूं है यह कि विखेंश yönपे थे हैं पीजा है ऐ उर खेंश गया जीए पीज़ाय समझी हेगा नहीं कहेंगे सर यह कौन सा पीज़ा बना दीए ठीक है पॉर्ण वाला है ठीक है पीज़ा है यह अब लाइन सेर का मतलब क्या होता ना लार्जर पार्ट भाई सेर अगर शिकार करेगा तो सबसे बड़ा वाला हिस्सा ही लेगा आप ऐसे याद रखो लाइन सेर ना यानि कि पीज़ा है इतना सारा कुछ आफ ही ले लिए यह टुकड़ा किसी को दे दिया तो दे दिया है यानि कि larger पार्ट आप रख रहे हो आप रख रहे हो यह ना यह पनोलते लाइन सेर यानि कि larger part यह बहुत रहे है एक नंबर देके जए जाएगा प्या दिकत है lump in the throat and a lump in the throat का मतलब क्या होता है रिस्पॉंड करिएगा वहां से लंब इन दी थ्रोड का मतलब क्या होता कि एक बार रिस्पॉंड करिएगा आपकी आपको इसका मतलब बताना है आपको कि या रखीएगा फूरा दी लो टाइप हैना जू लो टाइप होते हैं अगधितर नम्हें रखत थोey सब्सक्राइब यह लंप इंदी थ्रोट का मतलब क्या होता है यह बहुत ज्यादा इमोसिनल हो जाते हैं तो उसी को बहुत जादा इमोसिनल हो जाते हैं इसको आप याद यह जाद रखेगा यह आता है एक्जाम में यह क्या है एक्जाम में आता है को इमूशनल बीट लुब है जो भी लोग प्रीवेट पेपर सौल करते हों को यह मिलता होगा जरूर से जरूर और इसको आप याद रखेगे ठीक यह आगे दिखिएगा यह दिखे, to keep the pot boiling, यानि कि pot है, pot कैसे बनाएंगे, pot ऐसे बनाएंगे मालीजिए, यह pot है, यहाँ पर नीचे जो है, आग जल लही है, इस पो आगी समझीएगा, ठीक है, आग जल लही है, आग जल लही है, यहाँ पर flame निकल ला है, ठीक है, to keep the pot boiling का मतलब क्या होता है, आपक interest, यानि कि, बहुत ही low feel करना, या pot को गरम करना, to keep the pot boiling का मतलब होगा, या to maintain interest, कई बार क्या होता है, कि आप literal meaning धूरने लग जाते हैं, इडियन्स में क्या होगा, literal meaning वहाँ पर नहीं काम करती, जैसे आपको लग सकता है, to keep the pot boiling का मतलब होता है, बर्दन को आप गरम कर रहे हो यहाँ पर है, उसको गरम कर रहे हो, लेकिन आपको फिर लगेगा, to heat the pot, यानि कि, pot को क्या करना, गर्म करना है, लेकिन इसका दूर दूर तक कोई उससे मतलब नहीं है, तो आपको खाली confuse करने के लिए यह, यह वाला option तो आपको confuse करने के लिए है, कि आप इसको tick करते है तो की the pot boiling का मतलब क्या होता है, अपने interest को maintain रखना, यानि कि, जैसे मैं बताओं कि, कुछ चीजे ऐसी होती है, कुछ काम ऐसे होते हैं, जिन में आप इस्टार्टी में बहुत ज़्यादा interest को करते हैं, फिर समय के साथ आपका, उसमें interest खत्म होने लगता है, वहाँ पे, आ आप पे चढ़ा हुआ है, यानि कि, pot boil कर रहा है, तरीके से, यानि कि, to maintain interest, यानि कि, आपने आपको जो interest है, आपकी जो रूची है, उसको आप maintain करके रख रहा है, इसलिए बोलते हैं, तो keep the pot boiling, आपका मुहावरा है, इसका मतलब होता है, अपने interest को तरीके से, बना के रख को, हैना, आगे बढ़ें, चलिए, यह देखे, to draw the long, वो, हैना, to draw the long, वो, इसका मतलब क्या होता, to shoot, to exaggerate, to criticize, to admire, हैना, मैंने admire आपको बताया थाना, किसी को एड्मायर करना, किसी को प्रिशंसा करना, हैना, किसी को प्रेस करना, किसी को प्रेस करना, एक तरीके से, मैंने किसी को प्रेस करना, किसी को अप्लॉड करना, किसी को लॉड करना, ठीक है, और criticize का मलब क्या होता है, किसी की आलोचना करना, मैंने censure आपको बताया था, मैंने इसका क्या बताया था, मैंने आपको टाइरीड बताया था, मैंने आपको टाइरीड बताया था, मैंने आपको क ख्याइज रेट का मतलब क्या होता है एक जॉट रेट का मतलब क्या होता है बहुत बढ़ा हाट चीजों को बताना ziet आ या या उसको लाखोर रुपैदान दे दिए किसी की 100 ऋरुपै के मदद कर दिया आपने कोई बहुत दुखदरत में था कोई बहुत तकलीए में था आप गया है उसको 100 दे दिये लेकिन लोगों से आप क्या कह रहे हैं लोगों से आप यार मैं उसको ऐसे एक दूलाख रुपैसे दे दिये यानि चीजों को बहुत बढ़ा चढ़ा के बता रहे हैं उसी को बोलते हैं टू ड्रॉदी लॉंग वो उसी को बोलते हैं क्या टू ड्रॉदी लॉंग वो यानि की चीजों को बढ़ा चढ़ा के बताना चीजों को बढ़ा चढ़ा के बतान तो पुछ हम लोग कर लेते हैं यह ना क्या कर लेते हैं जैपाल आ गए हैं हमेशा की तरह जैपाल भी ऑप्शन बता रहे थे बेल्कुल सही है जैपाल बहुत ही अच्छे सूडेंट हमारे आप लेकिन थोड़ा से ट्राइ किया करिए ना कि आप 9 बज़े आ जाया करिए ठीक है बहुत दोग मैं देख रहा हूं लास्ट में जुड़ते हैं जब यहां पर क्लास की एंडिंग होती है तब आप लोग एक तक क्लव करते हैं देखिए घर करा यह देखिए इंटेंशनल अल्डा внимीर इस्ट्रक्शन और लेसील ग्रु मखसद समझते हैं रद आपका है तो intentional destruction कहा रहा है यहाँ पह। इस इक पूरी जाति कर देना उस पाहिए तो मतलब उस जात के जिदनी भी लोगनुको लगे मारतATION कर देन और है ख़ल आप तो पताया था मैंने आपको यह भी पताया था जो लोग नहीं जानते है आप इसको लिख लिए गा side जहाँ पर भी आ जाएगा ना यह killing को दिखाएगा to kill यानिकी मार देना यह root word है basically side का मतलब क्या होता है kill कर देना या मार देना जहाँ भी जिस word के last में side आ जाएगा इसका मतलब होता है मारना अब side से बहुत सारे words बनते हैं मैं आपको एक पूरी स्रीज एक अठे करा दूँगा किसी क्लास में है ना जहाँ पर साइड से आपको सारे कुछ वहीं पर क्लेयर हो जाएंगे ठीक हो इसको मैं करा दूँगा देखिएगा तो रेजी साइड का मतलब क्या होता है राजा या रानी की हत्या कर देना है ना तो किल किंग और पीन उसी को रेजी साइड बोलते हैं उसी क्या बोलते हैं रेजी साइड बोलते हैं यह आप याद रखिएगा अच्छा एवी साइड मैंने लिखा था मैंने एवी से आपको एवीशन याद कराया था एवी से मैंने आपको याद कराया था ठीक है तो फता बॉर्चियों को मार देना किसको मार देना पक्षियों और actively आ गया आने की बर्ठ रिलेटेड है ओके चलिए वा ओ यह आपा रिछाइड यहां पर होग गया क्यों साइड यहां फीung कर लिया उसने कर लिया कि आत्म हत्या कर लिए तो दीजिए इसको तोड़ेंगे यहाँ पर यहाँ पर यह आजाएगा और यह आपका दिखाता यारे कि अपने ऑफ और ये आपका आंसर चाहे से जना इसी को बोलते हैं किसी एक तरीकिसे जादी के बहुत हिए कटा है सिरा आप बande का और फोगोगल करेगा अर्मेनिय कंट्री है वहां पर एक गिंपार पूरा सफाया कर दिया गया था वहां से है ना अर्मिन जनोसाइट बहुत फेमस है यह बहुत फेमस इंसिदेंट हुआ था यह हिस्ट्री में ठीक है इसको आप पढ़िएगा इसके बारे में उसी को जनोसाइट कहते है यानि कि पूरे एक तरीके से जीन सभी घ्यात को उनकिक जीन को वालिन ड्रीके से उसकी पूरी जात की नसी को जनोसाइट बहुत है बहुत ही अच्छा वट है कई बार एक्जा में आता है यह ना बहुत बार आता है आगे बढ़े यह देखिए one who cuts precious stone है ना उसको क्या बोलते हैं आपका ड्रेपर है आपका लैपिडिस्ट है आपका या ऑक्किलिस्ट है आपका है ना पताईएगा सबस्तुम डी भूल लाई थी ठीक है विल्कुल आपका सही है पहले भी आपने बताया था है ना कोई दिक्कत नहीं है सब सीखते रहे हैं चीजों को प्रॉपर है ना तो मैं क्या कह रहा हूँ तो वन हुप कट्स प्रीजेस स्टून आप जाते हैं रिंक्स वगारा पहनते हैं पंडी जी ने काया है पुखराज पहन लेजिए या मूगा पहन लेजिए ठीक है तो आपने सुनार के दुकान देखी होगी ना वहां पर आपने देखा हुगा कि कुछ-कुछ मेटल्स होत प्रॉटे आफ समझते हैं ना उनको को जाता है इसका मतलब क्या होता है कपड़े का वियापारी वन हुझ से ना जो कपड़े के कपमार करते है और मतलब मारा आइज हमारी आँखे होती है उन्हें को कहते हैं क्या कहते हैं और इसको बोला जाता है जो तरीके से गहमूली रतनों को काटते हो गए रहा है उनको एक तरीके में आ चुका है चारों और देखिए मैं ऐसे सेटी करता हूं कि एक क्वेशन आपको चार क्वेशन निल जाएं वहां पर तो यहीं तरीका पढ़ने का भी तो आई होप चीजों का प्रॉपर इंज्वाय कर रहे हैं लिक भी रहे हैं साथ में ठीक है चलिएगा तो आई होप ल क्योंकि आपर किम जौंग साहब हैं आया दिन मिसायली टेस्ट कर रहे हैं वह पता नहीं को से मिसायल थी हो वह सांग 8 वह सांग 10 पता नहीं क्या-क्या आजकल लोग कर रहे हैं अमेरिका को डराने के लिए हैं तो वहाँ पर बेसिली डिक्टिटेटर्स है वहाँ पर ताना का हम जनता है वो लोग अपने Head of Strait का चुनाव कर सकते हैं कि वहाँ पर तानस आई है हम लोग अपने यहां पर क्या है हमारे यहां हम लोग वोट देते हैं यहां पर पूछा government by the gods यानि जब इस्वर शासन चलाने लगे जब भगवान शासन चला लेगे उनको क्या कहेंगे ठीक है देखिएगा प्लूटोक्रेसी है आपका थीयोक्रेसी है अरिस्टोक्रेसी या थियारकी है क्या है थियारकी है मैं इसका आंसर जरूर देखना चाहूंगा आप लोगों से क्या आप कर रहे हैं हाँ बिल्कुल लैपडिस सही है तबस्सम है न उसका लैपडिस सही है आप आगे देखिए य गवर्मेंट पाइदी गॉट्स आपके प्रूटो क्रैसी है अरिस्टो क्रैसी या थियार की है इसको कोई बताए बागी विजने हमारे साथ जुड़े हैं अंकुर है ना जैपाल गुर्जर है हरी मुहन है यह सब आप लोग रिस्पॉंड करिएगा वहां से बताएए क्या हो क्या कहते हैं है क्या या रखिए गाई मां लोग जैसे हमारे साथ है आडानी सब बडला और सब हो गये कुमार बडला हो गयी सारे लोग जब एक तरीकी शावसंत करने लगे तो उनको क्या कहेंगा आप होहां पर वहां पर जाने के अन्हों के पास बहुत जादा रिच हैं लोग इस लिए सब्सक्राइब है और गया उनको क्या नहीं करता है और अब इसको नहींद करते हैं आप तो नेप्यों तक ही है तो प्रूटो क्रैसी का मतलब क्या होता है जब एक तरीके से बहुत ही ज्यादा एक तरीके से यह बैसिक धनाड के लिए बना हिए एरिस्टो क्रैसी मैंने आपको क्या पता है कि हो सकता है वह धन से भी हो हो सकता है बहुत जादा इंट्रियंशियल भी हो लेकिन प्रूटो क् होते हैं एसा लोग संपत्ति बहुत होतीं के पास अब उसे कुछ नнаком रहें निको निके शञाएं क्रelitution ओप्ने श्री करिक चाहते से जो आपका पुरोभी होता है ने में आपको इसके सी जो आपको बराइय गए इतो घ्रिकर थो श्रास righteous हिए उसका मतलब की होता है तब उससरकार को उस सरकार को क्या बोलेंगे क्या बोलेंगे क्या बोलेंगे जैसा कि दूले आपके जो एक तरीके से यह पादरी वगएरा जितने भी है क्या जब वह चाहिक लगे है लेकिन हमारा प्रफिशन क्या था हमारा प्रफिशन था गवर्मेंट बाइड गॉट्स यानि कि पीश्वर शासन चलाने लगे भगवान आजए साक्षा धर्ती पर भगवान जैसा चाहें वैसा करें उन्हीं रिशासन से पुरी दुनिया चले और गवर्मेंट बाइडी गॉट्स उसको थ बादरियों मौलवियों का है जब वो लोग साथन चला एक तरीके से और यह क्या थियार की है क्या है थियार की है आई होब आप डिफ्रेंस समझ पाएं अच्छे से ठीक है आगे बढ़ें आगे बढ़ते हैं देखिएगा है न यह देखिए एक्स्ट्रीम फियर अबाउट ब्यूटी ज्याने कि बिसिकली यह लड़कियों के लिए योजी होता है यह लड़कियों के कैसे यूज होता मैं आपको समझाऊंगा ब्यूटी बढ़ा गया तो ऐसे भी आपको लग रहा अदी लड़किया क्या होती है होती है क्या होती है बहुत ज्यादा में और प्रह के बहुत कम घया खाने लड़किया बहुत ज्यादा वेड वेड़ पॉंस्येस होती है बहुत ज्यादा चिंतित रहती है उप्षेशन देटा उनको उसके प्रती ठीक है और लोग कई बार बहुत कम खाती है तो अंडर्वेड भी हो जाया करती है उसका यहां भी संझ जाता है उसी को एनोरेक्सिया क का चाहते हैं अन्रोग्स विए अगर आप आजाएगा इंट्रोफॉबिया किसको आप तोड़ लीजिए ऊधर रात क्या होता है डर एंड्रो का मतलब होता है मेल मेल यानि की पुरुसों से डर किस्ते डर पुरुसों से डर यानि की मेल को जा रहा है या मेल की कंपनी आप लोग पसंद ना करें तो उसको क्या कहते हैं पुरुसों से डर कहते हैं और गाइनोफोबिया पर आ गया या पर बैसिक कुट्टों से डर हो जाएगा साइनो का मतलब यह होता कुट्टे ठीक है साइनो का मतलब क्या होता कुट्टे आपके डॉक्स और फोबिया का मतलब डर हो गया और गाइनोफोबिया गाइनो का मतलब होता है फीमेल है ना हमारा गाइनी यह इसका मतलब क्या होता है फीमेल होत यह लोग को लोग जाएगा बहुत इंपॉर्डेंट वर्ड है यह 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 बीटी आई भूब चीजों को आप समझ रहे हैं प्रॉपर नँच चलिएगा लिखते रहिए आप लोग लिखते रहे हैं इसको यह देखिए य'e' は लग्ращत का पागल थोसी की प्रति है पताना चाहिए लिए मरे जा रहे है कöyle देखिए मेनिया मैं यहां पर लिख दे रहा हूँ एक मेनिया हो गया आपका और एक आपका क्या हो फोभिया हो गया लगत एक आपका मे 분들은 फोभिया हो गया लेन कीम इंटिया और गया चैसा की जा रहा है जाता पागल पर होता है और फोबिया का मतलब आप उसे डर रहे हैं देखिए आप जब रेवीज हो जाता है यानि कि पानी से डर होता है आपने वह मुवी देखे होगी भूल भूलाईया में राजपाल यादो से क्या कहता आक्षे गुमार बस पानी से तुम बचना वहां पर है न तब तक मैं आपके और जो उप्शन को डिस्क्स कर रहा हो यहां पर एंगलोफोबिया का मतलब कहा होता है ना ऑनग्रेजी चीज़ों से डर याने कि जो एक तरीके से आपका डर बैठ जाना उनके जो रिवाज है न उसको एंगलोफोबिया कहते हैं वह आपका या इंग्ल याद रखे गया और entomology मैंने आपको बताया था एक दिन मैंने आपको entomology बताता है आध्यन जो इंसेक्स होते हैं उनका अध्यान लेकिन यहां पर इंटमोफोबिया है यानि कीड़ पतंगों से डर बहुत होते हैं यसे खासकर लड़की भी डरती है लेकिन मैक्सिमा पने मूवी से अगरा में देखा होगा क्या करेंगे लोग हंगामा मचा देते हैं बहुत बुरे तरीके होता है यहां पर यहां पर आप सी ऑप्सन क्या हो जाएग बिल्कुल राइट हो जाएगा आई होप आप समझे होंगे कीजों को मैं बहुत ही ब्रेक करके तोड़के एकदम आपको मैंने यहापर समझा दिया है ठीक है तो यह थी हमारी बहुत ही अमेजिंग सी क्लास आज की कीजों को I really hope कि आपने समझा होगा अच्छे से चीजों को प्रॉपर लिखा होगा कुछ लोग हैं जो क्लास जब मारे एक तरीके से एंडिंग का टाइम आता है तो आपसे रिक्वेस्ट यही है या प्लीज नौ बज़े आ जाया करिए और सेशन को आप लोग शेर करिए I really hope कि आप ऐसा कर रहे होंगे और अगर नहीं कर रहे होंगे तो मेरी रिक्वेस्ट है आपसे यह ठीक है हाँ बिल्कुल जैपार और तबस्वम आप लोगा सही है वहाँ पर ठीक है मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग जहां पर पिए आपको जो भी शोचल मीडिया जो अकाउंट से आप लोग वहाँ पर अपने दोस्तों को बताएं आपके आस्पा जो तैयारी करने वाले हैं उनको बताएं कि हमारे डेली यहाँ पर 9 बज़े क्लास हुआ करती है आप देखते हैं कि मैं चाहता हूं कि बहुत ही आराम से बहुत ही फनी वे में चीज़े आपको याद हों कैसे भी करके गाना गाके या रूट वर्ड से या निमॉनिक से है ना कैसे भी करके आपको चीज़े याद हो वहाँ पर ऐसे ग्रामर के रूल हम लोग पढ़ते हैं तो उसमें बहूत ही आराम से मैं आपको समझाता हूँ कि वहाँ उस part में प dormir है तो क्यों है इर और है यह तो आप books में पढ़ लोगे तो यहाँ नया क्या जरूरत है तो मैं आपको बैसिकली यही बताना चाहरा हूँ बॉक्स में वहाँ पर लिंक दे रखा है क्लास का उस लिंक पर जब आप क्लिक करेंगे वहाँ पर तो आप टेलीग्राम चैनल पहुंच जाएंगे वहाँ पर जाएंगे तो वहाँ पर आपको सारी पीडियव पर पहले से और यह भी जैसे हमारी क्लास आज इंड हो गई तो आप लुक्सियर करें जादा जादा इसको लाइक करें कोई दिक्कत आपकी है कोई परेशान ही है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करें थैंक आपको लाइन